हलो फ्रेंड्स आज हम देखेंगे आपर ब्यस्टी सेकंडियर का फ़स्ट पेपर और इस पेपर के अंत्रगत हम देखेंगे संक्रमण तत्तो किस किस त्रणी में रखे गया हैं तो उसमें से आज हम देखेंगे सेकंड टांजीशन सिरीज करिंगल यह हुआ कि जो हमारी एक्टर्नियम कर लिए है एक्टर्नियम से कर्णियम 48 तक जो एलिमेंट रखे गए हैं उनमें क्या एलेक्ट्रोनिक द्यास होता है और यह किस बर्ग में आते हैं बाजिये और इनका जो एलेक्ट्रोनिक द्यास है वो किस तरह होता है इसके बारे में हम यहां पर पढ़ेंगे और इसके जो अंतिव एलेक्ट्रोन है वो किस एंब ब्लॉक में एक किस कच्च के में जाता है वो हम आपर देखेंगे तो आज़े सुरुवात करते हैं आपर हम 4D स्रेड़ी 4D स्रेड़ी या 4D सीरीज या 2nd सीरीज या 5th पिरियड इसको हम एक बार खुनाहा समझेंगे कि जो 4D स्रेड़ी है तो उसी को हम कहते हैं 4D सीरीज किन्तु ये जो संक्रमन तत्तो होते हैं उसमें ये सेकंड सीरीज है तो इसलिए सेकंड टाजिसन सीरीज बोलेंगे इसको और 5th पिरियड में ये एलिमिट रखे गए हैं इसलिए इसको 5th पिरियड भी कहते हैं अब हम आगे बरते हैं यहाँ पर इस स्रेड़ी में 10 तत्तो हैं एक्ट्रियम 39 से काड्मियम 48 तक हैं जो आवशारी के पंचम आवर्त में इस्थित हैं इन तत्मों का अंतिम इलेक्टरन 4D उपकोस में फ्रिवेश करता है आर्दपूरित उपकोस के इस्थायत के आधार पर क्रोमियम और कापर की तरह है यहाँ पर मॉलिविड्नम 45 5S1 तथा 47 सिल्वर 4D10 5S2 का इलेक्टरनिक उन्द्यास होता है परंदो 41 नियोवियम, 44 रूथेनियम, 46 पैलेडियम तथा 48 कर्णियम तत्मों के असंगत इलेक्टरनिक उन्द्यास की व्याख्या इलेक्टरनिक वो इलेक्टरन प्रितिकरशन तथा नाभिक इलेक्टरन प्रितिकरशन के आधार पर कर सकते हैं इन तत्त्मों का सामान इलेक्ट्रोनिक मिन्यास क्रिप्टान-36-4-D-1-10-5-S-0-2-2 तो यहां पर जो क्रिप्टान है थाटिसिक्स उसका जो इलेक्ट्रोनिक मिन्यास होता है वो 2888 होता है और इसके सयोजी को उसका यह रप्रणिम द्यास होता है वो होता है 4D 1-10-5-0-2-2 यहाँ पर फुरा हम इसी चीज़ को समझेंगे कि जो हमारी 5th period है 4D स्रेड़ी है किन्तु यह संक्रमन 2nd स्रेड़ी कहलाएगे पहली जो संक्रमन 3D है वो है 3D दूसरी है वो 4D स्रेड़ी है और दूसरी स्रेड़ी की ही हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जो संक्रमन तत्तु होते हैं इस स्रेड़ी के अंतरगत उसमें 10 तत्तों आते हैं इट्रियम 39 से कार्डमियम 48 तक इनमें कुछ तत्तों ऐसे हैं जैसे की 3D स्रेड़ी में थे जैसे की क्रोमियम और कापर जो की आप बाउनियम के अपवाद थे ठीक इसी तरह यहाँ पर भी दो एलिमेंट ऐसे हैं एक मॉलिवियम 42 और सिल्वर 47 जो की उसी टाइप के मनलब की अपवाद हैं किन्तु इसी वर्ग में या इसी आवत में नियोवियम रूथरियम और काड़ियम ऐसे एलिमेंट हैं जो आप बाउनियम के एकॉडिन नहीं मंगर असंगत ब्योहाद प्रदसित करते हैं कैसे इनका जो एलक्रोनिक बिद्यास होगा वो आप बाउनियम के एकॉडिन ना भरकर वो किसी दूसरे तरीके से बरता है तो उसको अब यहाँ समझाएंगे तो बताएंगे किन्तु यहां पर जो हमारा 40 सीरीज है यह जो 40 सीरीज है उसका सामन यह होता है क्रिप्टान 36 4D 1-10 5S 022 और जिसमें क्रिप्टान जो है उसका इलेक्ट्रोनी मिन्द्यास क्या होता है 2888 जबकि सही हो जी कोस का इलेक्ट्रोनी मिन्द्यास क्या होगा 4D 1-10 5S 022 इसमें हम देखेंगे दो-30 संक्रम स्रेडी 4D स्रेडी तत्तों के इलेक्ट्रोनिक मिन्द्यास तो यह जो 40 स्रेडी के 10 एलेमेंट है उनको हम क्रम सा यहां पार रेके करके देखते हैं और उनका सेंबल देखेंगे और उनका एटॉमिक नंबर भी हमें आपर पढ़ेंगे कि किस एलेमेंट का कित स्रेड होगा आए हम यहां पर सुरुवात करते हैं कि सबसे पहला है यहां पर एट्रियम एट्रियम का जो सेंबल होता है वह होता है और एट्रियम इसका अटमी नंबर है 39 और 39 का जो एलेक्ट्रोनिक का रिफिगूरेशन होगा वह होगा क्रिप्टान 36 4D1 5S2 जो कि आप ऑनियम के एकॉर्णिंग ही मरा गया है तो यहां पर यह है एक्ट्रियम और एक्ट्रियम का यह रहा इसके वाद है जिलकानियम का सेंबल है जैड आर और इसका अट्रियम 40 है इसका जो एलेक्ट्रोनियास होगा क्रिप्टार 3642 फाइव एस टू यहां पर नियोबियम है 41 और इसका एलेक्ट्रोनियास इस तरह है इसी तरह मॉलिवेर विट्नम यहां पर हम देखेंगे जो मॉलिवेर है इसका एलेक्ट्रोनियास होगा क्रिप्टार 3645 फाइव फाइव वन तो यहां पर यह देखिए एक तो है यहां पर नियोबियम जिसमें तीन आर्ट्रोनियास है आपर बगद ही आया और इसकी जिए पर एक यह से भी रखोने आपर आ गया तो 44 हो गया जो कि क्या है यह नियोबियम है क्या है यह नियोबियम है यह दिक हमने कहा था यह 41 वाला अब यह हम बताएं पर देख रहे हैं करके उसके बाद है टेगनिसियम 43 और इसका जो है यहां पर यह चला क्या 43 का क्रिटा 36 45 और 5S 2 इसके बाद यहां पर रूथेनियम और इसका यह इसके बाद रोडियम यह पैलेडियम यह सिल्वर और कैडमियम तो यहां पर इसको हम एक एक खत्ली फुरा देखते हैं अट्रियम का 39 है अट्रियम और यहां पर 4D 1 और 5S 2 यहां पर जिरकोनियम जैडार इसका अट्रियम और 40 है और इसका इलेक्ट्रोनिक का इंफिक्रिशन है क्रिप्टान 36 42 5S 2 जिरकोन यह जो है यह जो हमारा 41 यह जो है फुर्टी वर यह असंगत विवार प्रदस्थ करता है यह जो है 41 वह असंगत विवार प्रदस्थ करेगा इसके बाद यह है रूथेनियम प्रूथेनियम क्या है 44 यह भी असंगत विवार प्रदस्थ करेगा इसके बाद है प्लेडियम यह प्लेडियम इतना है 46 तो यह भी असंगत विवार प्रदस्थ करेगा और इसके बाद है कड्मियम यह भी असंगत विवार प्रदस्थ करेगा तो यहां पर देखिए 42 की और 5S2 है तो यहां पर 43 आना चाहिए मगर यहां 3 ना आकर एक एलेक्टॉन जो है 5S से भी यहां आ जाता है तो यहां पर 44 और 5S1 हो जाएगा पर अगला एलेक्टॉन यहां ना जाकर D में ही आता है तो 45 5S1 यहां पर जो है टेकनिशियम में 45E रहता है और अगला एलेक्टॉन कहा जाता है 5S2 में 5S में जाता है जो यहां पर है रूठ्यदियम यहां पर देखिए यहां पर पाज की बाद एक एलेक्टॉन 6 होना जाए 46 मगर 6 ना होकर एक एलेक्टॉन बढ़ेगा एक एलड transforming से भी यहां पर आता है तो यहां पर क्या हो जाता है 47 ओर 5S बुद बन जाएगा अगला एक एलेक्टॉन नहीं बढ़ता है तो यहां पर और 5S2 बन हो जाएगा जो हो धिधार chemistry मैं किर्ट को जो हमारा पेले फ vontade आचाए 9 भी मगर्ड एक टाउन यहां से एक बलेगा तो यहां पर एक ट्रस से भी यहां पर आजये तो यह आता है 4010 और 5S0 अगला अगला यह अगर होगा 4010 फाइब है स्ट 되면 जाएगा और अगला अगर बहुत करदमी माला वह वी 5 एस तुमें जाएगा तो इस तरह ये जो element है 40 series के वो उनमें असंगत बिवहार पाया जाता है कैसा असंगत electronic न्यास पाया जाता है कि पहले ही D में ही पूरे भरियाते हैं और बाद में जो अगले electron है वो क्रमसा S block में ही बढ़ते जाएंगे जैसे कि यहाँ पर S से एक electron ने लिया तो यह 40 10 हो गया और जब यह 10 हो गया तो 10 से अधिक तो D में भर नहीं सकते तो अगला electron 5S बन में गया फिर एक electron बड़ा तो वो उसी 5S 2 हो गया मगा D में कोई electron चेंगमेंट नहीं हुआ तो इस तरह जो 40 सीरीज है वो यहाँ पर कंप्लेट होती है जो की हमारे आवर्ट साड़ी की 2nd transition सीरीज है 40 सीरीज और यह हमारे किस आवर्ट में रखे गई है 5th आवर्ट में रखे गई है Thank you बढ़िया दी है I वाओ क्या हमार्ट में रखे टक्या लग बाध पर दिर कोई है खरवर्ट में और खरवर्ट में और बागण झाल